आपका नाम बताईए आपका परीची आपका नाम आपका नाम स्रीजी महराज शूरंजना जी दादा साहिब का देरासर है जहिंदेरासर तो उसकी बारे में कुछ बताईए यहाँ पर जो दादा मुनी सुरत स्वामे का जिनमंदिर और उपर चंदिपूप स्वामे का जिनमंदिर और नीचे मोल लायक जिन्दत सुरिश्टर जिमार साब की दादा वाड़ी यह वैसे द्वाति प्राचिन है लेकिन इनका पुना जिनोदार करीबन 40-42 साल पहले हुआ पुझ्य मनुर्शी जिमारा साब जो जब विराज रहे थे और उनकी गुर्वरेसरी ने उनको पादरे चातुमास के लिए कहा तो बोले मैं बीच में कहां रुकूंगी जगह नहीं है तो बोले अंदाबाद नहरूंपुरा दादा साब के पगले में तब यहापर कोई रह हैं इसके बाद इस दादावाड़ी के इतनी प्रभावक्ता बढ़ गई है कि पूरे भारत भर में इस दादा साबके पगले के नाम से प्रशिद्ध है यहां पर प्रती सोंबार के दिन करीबर 15-20-20 जार लोग रात को दो बज़े तक दर्शन करने के लिए आते हैं आस्ता के आइटम जैसे पाड़ना है नारियल है और वे ऐसे कहीं चीजें वह अपनी स्रद्धा से चड़ाते हैं विशेस्ता यह है कि यहां पर इतने जरों की संक्या में लोग होने के बाद में किसी प्रकार की कोई आवाज नहीं होती कोई लोग आपस में वारता लाप नहीं करत है कि इतने लोग दाता से आक्रशित है स्वामभार का इतना क्यों महत्व होता है स्वामभार को वैसे वर्सों पहले 700 करीबन साल पहले देहरा और में हमारे प्रकट प्रभावी जिनकुष्ण सुझमार साब का देवलोग हो चुका था और उनका भक्त मालकुरम विराजता तो उनने यह जाते हैं थे सब्सक्राइब आपका कुछ भी हो तो मुझे पता चलना चाहिए और भुर्देव अमावस बादी अमावस के दिन देवलोग हो जाते हैं और भक्त को पता चलता है कि मेरे घुरोदेव देवलोग हो गे तो पाड़ो में जाके बहुत रहता है त जिस जगह पर दिये थे वो मालपुरा स्थान है और वहां पर भी जिस पाहड पे खड़े थे वहां पर गुर्देव की चरण अंकित हो चुके थे उसको आज ही वही पुजा जा रहा है उसको चैंज नहीं कर सके उसको बदल नहीं सके मकराना नहीं लगा सके वह भी आज भी कारिक क्लूप में लाखों लोग आभी दर्शन करने जाते हैं जो देरासर है मुनियो स्वामी भगवान का तो उसको दादा साहिब का पगला क्यों कहते हैं क्योंकि यहां कि दादा पुर्दे की चरण पादू का बहुत प्राचिन रूप से थी और मुनिसुद दादा का मं और कौन को रौल प्रगवान है नीचे मंदिर में बीसके तिर्थंकर मोनिसुद दादा विराज माने और उपर में आठ में तिर्थंकर स्री चंदा प्रूप सामय वगान बिराज माने तो देरा सब की इस्ट्री और कभ उसकी प्राण प्रतिष्टा हुए उसके बारे में क वैसाग सुधी पंचमी और वैसाग सुधी सब्तमी के दिन इनकी पुनहर प्रदिश्टा हुईती वापस मुनिवर स्वामी और सनिवार के दिन इसका बहुत ज्यादा महत्तम्य है सब्सक्राइब करते हैं मुनिवर्स स्वामी और सणी देव भगवन में क्या सामयता है सामयता रासी के हिसाब से और ग्रह के हिसाब से उनका अनुमालित तिर्थंकरून के प्रबाव सालिग होते है साधिव जीवन की प्रबाव से प्रबावित होकर शिष्य बने थे और उनका पूरा स्वयोग करते हैं साध्वी जीवन के पूरे दिन की दिनचरिया क्या हो रहती है हमारी दिन चरिया तो वैसे ज्न ध्यान स्वाध्या यंतन पत्याग परवचन में रहती हैं, वैसे लगबग जैसे मनमाराज जी वो रात को एक बज़े ऊटए हैं, हम लोग तो इतने हम नहीं उट पाते हम तो तीर बजे चार बज़े उटते हैं, लेकिन यह रात को एक बचगे दियान में बैठ जाते हैं और उनको जब भी स्वास्थत्य में अफ्षत्य स्वस्तता लगती है तो यह सिर्थे अपने प्रमात्म से प्रित्त जुडते हैं दौड़ा ही डॉक्तर से प्रित नहीं जोडते हैं और फिर उटने के बाद हैं हमारे रात्री बर में जो भी हमें सुक्ष्व द्रिश्टी से कोई पाप लगे हो लग तो उसका हम प्रतिक कमण करते हैं और 24 वगवान के दिर्थन के इस्तुति करते हैं इस्तवन बगरा करते हैं उसके बाद में हमारे सामोई क्रिया होती है जो ह तो पास, एकासना, बियासना, अंबिल, वो तो गोच्रे हैं, एक बार करते हैं, लेकिन जिसको जैसे वाकर नाय तो नौकार्शी के ले जाते हैं, घरों में से हम, जिनके गर जो बना हुआ होता है, उसमें से अलप मात्रा वे थोड़ा थोड़ा लेकर आके, हमारे उसमें नि बज़े के बाद, पहले हम ध्यान करते हैं, चिंदन करते हैं, यह मनुष्य जीवन कैसे मिला, यह जीवन कैसे मिला, परमात्मा की इतनी कृपा कैसे हुई, यह सब चिंदन करते हैं, निश्ची तुरूप में धर्म किया होगा, पुन्य किया होगा, जीवों के ब्रतिद्ध आपके शाप से जीवन का क्या मतलब ए जीवन काशुप परिढ़ करनाम में जीना चीना अच्छा को बनाने के लिए इतनी भागदोड करते हैं कमाने के बीच अपना सब कुछ खो देते हैं पहला तो धर्म फिर परिजन परिवार इस्तेन आते जब उनका एक ही रहता है कि कैसे सुखी बने लेकिन सच में यह तो एक सुखा भास होता है वेक्टिक वह धन चाहिए तो धन तो भूत मिलेगा लोगों के पास में भीखारी लोगों के पास में भी थुखी नहीं ना लोग कहेंगे कि सुविदाओं से, तो सुविदाओं को पूरा घर से बरलो, पर आगमे सुखी तो नहीं होता, उसको बीमारी गेर लेती है, बीमारी गेर लेती है, तो हॉस्पिट पर एड़ीर होता है, तो दवाय से बीमारी सुखी होता नहीं है, तो सुखी होने का तो यह ह जीवन का आनद और खुशी नहीं है जी धन्यवाद